हाय, मैं हूँ योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
एक्टर ranveer singh ने अपने इंस्टाग्राम पर एक लाइव सेशन कंडक्ट किया था वेडनेसडे रात को और उन्होंने काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड किया अपने फैंस के साथ। यहाँ वो सिंगर सुनिधि चौहान के बेस्ट हिट्स भी जैम करते हुए नजर आए। ranveer singh ने ऑल्सो अपनी वाइफ deepika padukone की अपडेट दी, जो करंटली स्पेन में शूट कर रही हैं अपनी अपकमिंग फिल्म पठान के लिए। दीपिका के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि अभी वो स्पेन में है और पठान के लिए शूटिंग कर रही हैं। काफ़ी बड़ा एक्शन फिल्म है ये और इस फिल्म में किंग शाहरुख खान भी है और काफ़ी सेक्सी सेक्सी जॉन अब्राहम भी है। deepika padukone और ranveer singh काफ़ी अच्छा बॉन्ड शेयर करते हैं एज हस्बैंड वाइफ। और वहीं ranveer singh ने ये भी बताया कि deepika padukone उनकी वाइफ है, इसका उनको बहुत बड़ा एडवांटेज है क्योंकि दीपिका उनसे आए दिन शूट के फ़ोटोज़ और पिक्चर्स शेयर करती रहती हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होते हैं। एक्टर्स alia bhatt और रणबीर कपूर हाल ही में एक डिनर डेट पर गए। वेनसडे के दिन दोनों को एक डिनर डेट पर देखा गया जहां alia bhatt ने ऑल वाइट वार्डरोब ऑप्ट किया था। दूसरी तरफ रणबीर कपूर कैजुअल अवतार में नजर आए। alia bhatt इस वक्त एंजॉय कर रही हैं अपनी फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी की सक्सेस, क्योंकि हाल ही में ये फिल्म 100 करोड़ क्लब में आ पहुंची है। आलिया को all white coloured one shoulder top और मैचिंग कार्गो पैंट्स में देखा गया। वहीं रणबीर को प्रिंटेड ब्लैक शर्ट और वाइट पैंट्स में देखा गया। दोनों को रेस्टोरेंट के बाहर स्पॉट किया गया मीडिया द्वारा। फैंस ने यहाँ alia bhatt के एक्सप्रेशंस देखे और फैंस कह रहे हैं कि alia bhatt काफ़ी ज़्यादा ब्लश करती हुई नजर आ रही हैं रणबीर कपूर के साथ। बॉलीवुड एक्टर akshay कुमार ने रिसेंटली ये रिवील किया कि उनकी फिल्म का टाइटल bachchan pandey किससे इंस्पायर्ड है। बता दें कि एक्टर इस फिल्म में एक गैंगस्टर की भूमिका निभा रहे हैं। इस फिल्म में कृति सेनन भी नजर आएंगी as an aspiring film maker. और बता दें कि jacqueline fernandez akshay कुमार की गर्लफ्रेंड का किरदार निभा रही हैं। इस फिल्म के प्रमोशंस वेडनेसडे से शुरू हो चुके हैं, जहां कई सारे प्रेस इवेंट्स कंडक्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। इस फिल्म के लिए इवेंट के वक्त akshay कुमार से जब टाइटल के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि ये जो टाइटल है अभिषेक बच्चन और चंकी पांडे से इंस्पायर्ड है। हाउसफुल 4 में उन्होंने अभिषेक बच्चन और चंकी पांडे की एक पिक्चर देखी थी, जिसके बाद उनको ये टाइटल bachchan pandey काफ़ी ज़्यादा सूटेबल लगा इस फिल्म के लिए।
बॉलीवुड में कई सारे फिल्मों की अनाउंसमेंट हो रही है। बता दें कि सिद्धार्थ मल्होत्रा की फिल्म मिशन मजनू अब 10 जून को रिलीज़ होने जा रही है। पहले ये फिल्म इनिशियली 13 मई को रिलीज़ होने जा रही थी, लेकिन बता दें कि 13 मई के जो वीकेंड को कई सारी फिल्में रिलीज़ हो रही हैं, जैसे कि ranveer singh की फिल्म जयेश भाई जोरदार, आयुष्मान खुराना की फिल्म अनेक और अभिमन्यु दसानी की फिल्म आँख में चोली। सेम वीकेंड में रिलीज़ होगी ये तीनों फिल्में, जिसके चलते सिद्धार्थ मल्होत्रा को क्लैश अवॉइड करना था। उन्होंने मेकर्स से बात की और अपनी फिल्म की जो रिलीज़ डेट है उसे चेंज कर दिया। मिशन मजनू तो अलग से रिलीज़ होगी, लेकिन ये तीन जो फिल्में हैं जो एक साथ रिलीज़ होंगी उनमें क्लैश देखने में मज़ा आएगा। katrina kaif ने अपने फैंस को ट्रीट किया एक ब्रांड न्यू एडवर्टाइजमेंट के साथ। इस वीडियो में हम katrina kaif के साथ साथ धैर्य कारवा को देख सकते हैं, जिसने इंटरनेट पर बवाल मचा दिया है। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर भी ये इंटाइसिंग वीडियो क्लिप शेयर की, जिसमें धैर्य जो है ब्लाइंड फोल्डेड है और धैर्य को हमने लास्ट गहराइयाँ फिल्म में देखा था और इसी के साथ एक्टर पी रहे हैं अपना फेवरेट मैंगो ड्रिंक। ये वीडियो शेयर करते हुए कैटरीना ने लिखा, क्या आप हैं रेडी टू टेक the सबसे खास चैलेंज विद मी। दोनों का इस क्लिप में केमिस्ट्री काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसी के चलते katrina kaif और vicky kaushal के फैंस ने कमेंट सेक्शन पर vicky kaushal को टीज करते हुए, जोक करते हुए लिखा कि भाई ये क्या चल रहा है, इधर क्या हो रहा है। फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो गए थे जब ये खबर सामने आई थी कि akshay कुमार और इमरान हाशमी एक ही फिल्म में नज़र आएंगे और इस फिल्म का नाम है सेल्फी। ये न्यूज़ सुन के फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड तो हो गए थे दोनों को एक साथ एक ही फिल्म में देखने के लिए। इस फिल्म का पोस्टर भी सामने आया था एक्साइटमेंट और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए। अब इस फिल्म से एक और अपडेट सामने आया है। बताया जा रहा है कि इस फिल्म की शूटिंग बहुत जल्द शुरू होने वाली है और इस फिल्म पर काम अगले महीने से स्टार्ट कर दिया जाएगा। इस फिल्म की शूटिंग सबसे पहले होगी भोपाल सिटी में। फिलहाल तो akshay कुमार अपनी फिल्म bachchan pandey के प्रमोशंस के चलते बिजी चल रहे हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस कृति सेनन अपने सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आती हैं। कृति सेनन ने हाल ही में कुछ एक्साइटिंग और अमेजिंग लुक शेयर किए हैं अपने इंस्टाग्राम पर और इसमें वो काफ़ी ज़्यादा ग्लैमरस और स्टनिंग नज़र आ रही हैं। उन्होंने एक ऑरेंज ड्रेस में कुछ पिक्चर्स शेयर की कैंडिड पोजेस देते हुए, जिसके बाद उन्होंने एक येलो कलर की मैक्सी ड्रेस में पोज करते हुए फ़ोटो शेयर की। ये मैक्सी ड्रेस जो है बैकलेस है, जिसमें कृति सेनन काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत नज़र आ रही हैं।
ऑरेंज फोटोज़ में, तो उन्होंने कैप्शन किया, orange is the new black, don't know about that but I am surely craving an orange candy now. और अपने yellow backless maxi dresses photo share करते हुए उन्होंने लिखा, when you can't find the sunshine be the sunshine. और दूसरे पिक्चर में लिखा, feeling beachy. Bollywood actor Ranveer Singh अपने सोशल मीडिया पर आए दिन कोई ना कोई पोस्ट शेयर करते हुए नजर आते हैं। हाल ही में उन्होंने अपने जिम से कुछ पिक्चर शेयर की अपनी रिप्ड बॉडी की, जिसमें हम ranveer singh को जिम में काफ़ी सीरियस मूड में देख सकते हैं और यहाँ उनकी बॉडी जो है बिल्कुल रिप्ड नज़र आ रही है। हम साफ-साफ उनके मसल्स देख सकते हैं। बता दें कि ये पिक्चर्स देखने के बाद फैंस वंडर कर रहे हैं कि ranveer singh जिम में इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं, क्या ये कोई अपकमिंग प्रोजेक्ट के लिए है और आखिरकार ये जो प्रोजेक्ट है वो कौन सा प्रोजेक्ट हो सकता है, क्योंकि इतनी मेहनत करते हुए खून पसीना बहाते हुए नज़र आ रहे हैं इन दिनों ranveer singh जिम में। फरवरी में एक्ट्रेस तमन्ना भाटिया ने किक स्टार्ट किया था अपनी अपकमिंग फिल्म की शूटिंग बबली बाउंसर, जिसे डायरेक्ट कर रहे हैं मधुर भंडारकर। अब उनकी टीम ने रैप अप कर लिया है इस फिल्म का फर्स्ट स्केड्यूल पंजाब में। ये फिल्म एक delightful coming of age fictional story है एक फीमेल बाउंसर के बारे में और बाउंसर टाउन में सेट है। बता दें कि इसी के चलते थर्सडे नाइट को तमन्ना ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर अनाउंस किया कि इस फिल्म का जो फर्स्ट स्केड्यूल है उसका रैप अप हो चुका है और उनकी टीम ने सेलिब्रेट किया केक कटिंग सेरेमनी के साथ। उसके कई सारे वीडियोस भी शेयर किए एक्ट्रेस ने, जिसके बाद उन्होंने लिखा, time flies when you are having the best time ever. I can't believe that it's already a wrap on the first schedule of Babli Bouncer. इस फिल्म का नेक्स्ट स्केड्यूल बहुत जल्द शूट किया जाएगा। बॉलीवुड एक्टर कार्तिक आर्यन को लास्ट फिल्म धमाका में देखा गया था, जो नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई थी। उन्होंने एक न्यूज़ एंकर का किरदार निभाया था इस फिल्म में। बता दें कि इसी के चलते आए दिन कार्तिक आर्यन ने अपने सोशल मीडिया पर एक चाइल्ड एक्टर के साथ एक वीडियो शेयर की, जिसमें वो अर्जुन पाठक का डायलॉग कहती हुई नज़र आ रही हैं। बता दें कि कार्तिक आर्यन को एक बहुत बड़ा ऑफर मिला। इसी के चलते एक यूज़र ने कमेंट किया, मुझसे शादी कर लो 20 करोड़ दूंगी। जी हाँ, इस फैन ने कार्तिक आर्यन को 20 करोड़ ऑफर किए उनसे शादी करने के लिए। कमेंट सेक्शन पर उन्होंने ये ऑफर दिया, जिसके बाद कार्तिक आर्यन का रिप्लाई भी आया। उन्होंने रिप्लाई किया कब और हंसने का इमोजी भी शेयर किया।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट Bollywood News और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.